Helloeveryone, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वो मैसेज जो वायरल होता जा रहा है homeopathic medicine aspidosperma को लेकर। मैसेज ये है कि aspidosperma की 20 बूंद एक कप पानी में लेने से पेशेंट का oxygen level इम्प्रूव हो रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस बात में कितनी सच्चाई है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये aspidosperma आखिर है क्या। ये एक homeopathic medicine है जो प्लांट से बनाई जाती है। इसका मेन एक्शन है आपके ब्रेन में प्रेजेंट रेस्पिरेटरी सेंटर्स पे। ये उन रेस्पिरेटरी सेंटर्स को स्टिमुलेट करती है जिसकी वजह से आपके लंग्स की कैपेसिटी इंक्रीज होती है और आपके बॉडी का ओवरऑल oxygen level इम्प्रूव होता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि इसे लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, अगर लेना चाहिए तो कब लेना चाहिए। दोस्तों, बेशक ये दवा oxygen level इम्प्रूव करने में हेल्पफुल है, लेकिन इसे डॉक्टर के कंसल्टेशन के बाद ही यूज़ करें और इस दवा को एज ए सपोर्टिव यूज़ करें। अगर आपके पास ऑक्सीजन अवेलेबल है तो उसे हटाकर सिर्फ मेडिसिन यूज़ करना ये सबसे बड़ी गलती होगी, ऐसा बिल्कुल ना करें। ऐसा करके आप अपने पेशेंट को खतरे में डाल सकते हैं। तो इस मेडिसिन को एज ए सपोर्टिव यूज़ करना है, ऑक्सीजन को चालू रखें और साथ में इस मेडिसिन को भी चालू रखें। ये आपके ऑक्सीजन सेचुरेशन को इम्प्रूव करने में हेल्प करेगा। अगर कोई इमरजेंसी कंडीशन है, ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं हो पा रही है, जैसे कि परिस्थिति देश में बनी हुई है, ऐसे में आप aspidosperma चालू कर सकते हैं। ये oxygen level को नीचे नहीं जाने देगी। दूसरी बात जो कई सारे लोगों के दिमाग में चल रही है कि इमरजेंसी कंडीशन है, ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है और ऐसे में इतना वक्त नहीं है कि वो डॉक्टर के पास जाए, कंसल्ट करे एंड then medicine ले, तो ऐसे में अगर aspidosperma आपके पास अवेलेबल है तो आप इसे तुरंत चालू कर दीजिए और एक बार पेशेंट स्टेबल हो जाए उसके बाद आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं कि इसे कितनी देर और कितनी पोटेंसी में शुरू रखना है। मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही कि आप aspidosperma को विदाउट कंसल्टेशन ले सकते हैं, लेकिन अगर बहुत ही इमरजेंसी कंडीशन है, ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं हो पा रही है, ऐसे में वक्त ना हो तो पेशेंट की जान बचाने के लिए आप इसे शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब एक और पॉइंट की बात करते हैं कि मार्केट में अब aspidosperma की शॉर्टेज पैदा हो गई है, तो ऐसे में क्या करें। तो दोस्तों, होम्योपैथी में और भी कई सारे मेडिसिन हैं जो oxygen level को इम्प्रूव करने में काफ़ी हेल्पफुल है, तो ऐसे में आप नज़दीकी होम्योपैथिक फिजिशियन से कंसल्ट कर सकते हैं। I hope कि मैंने आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए हो। अगर अभी भी कोई भी डाउट्स या कोई भी क्वेश्चंस आपके दिमाग में है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर भेजिए, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगी। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि सबको इसके बारे में information मिले। So this was for today's video. I see you in the next one. Till then, stay happy, stay healthy and take care of your beautiful self.